नमस्कार दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं द्वादश बछवाछ या बछबारस की कथा, पूजा विधि और नियम। बछबारस कार्तिक मास और भादव मास दो पक्ष में मनाया जाता है द्वादशी के दिन। कृष्ण पक्ष के भादव में द्वादशी को मनाया जाता है और कृष्ण पक्ष के, कार्तिक पक्ष के कृष्ण पक्ष में द्वादश को भी मनाया जाता है। तो अभी कार्तिक मास का द्वादश वाला त्योहार आने वाला है, इस वजह से हम आपको पूजा विधि और कथा बता देते हैं। आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा। गौ माता में विराजमान होते हैं, कहा जाता है कि गौ माता में चौरासी लाख देवी देवताओं का निवास होता है। इस वजह से गाय की पूजा तो महत्वपूर्ण है ही, पर उसके साथ साथ बछुआ यानी उसका जो बछड़ा होता है उसकी पूजा भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। कैसे करनी है उसकी पूजा, कौन कर सकता है इसकी पूजा, क्या खाना चाहिए, कब करनी चाहिए, सारी विधि हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। उससे पहले वीडियो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले ये त्यौहार कब है और कैसे मनाया जाता है। ये त्यौहार हर साल कार्तिक मास के द्वादशी, कृष्ण पक्ष की द्वादशी यानी धनतेरस से एक दिन पहले मनाया जाता है। इस बार 2023 में धनतेरस के एक 10 तारीख को है तो ये 9 तारीख को त्यौहार मनाया जाएगा, मगर ये कहीं कहीं 10 तारीख को भी मनाया जाएगा क्योंकि द्वादशी और त्यारस एक ही दिन पड़ रही है। 9 तारीख को एकादशी है, द्वादशी लेट लगेगी और ये पूजा प्रातः काल की जाती है। क्यों मनाया जाता है ये त्यौहार, अब हम आपको ये बता देते हैं। ये त्यौहार मनाया जाता है कि द्वादशी के दिन कृष्ण भगवान गायों को चराने के लिए पहली बार निकले थे। भादौ मास की कृष्ण पक्ष को गाय को चराने के लिए पहली बार कृष्ण भगवान निकले थे, इस वजह से भादौ मास की द्वादशी को मनाया जाता है। और कृष्ण पक्ष की द्वादशी को गा, गायों का दूध जो होता था वो चुराकर पहली बार वो सारा पी गए थे, इस वजह से कृष्ण पक्ष की द्वादशी को मनाया जाता है। इस दिन पुत्रवती स्त्रियां, पुत्रवती वैसे तो संतान जिसके है वो भी ये व्रत कर सकती हैं, लेकिन खास तौर पे पुत्रवती स्त्रियों के लिए ये व्रत बहुत लाभकारी माना जाता है। गाय और बछड़े की पूजा इस दिन करी की जाती है। तो अगर आपके घर में गाय और बछड़ा है तो बहुत अच्छी बात है, आप अपने घर के गाय और बछड़े की पूजा कर लें। अगर आपके घर में नहीं है, आसपास कहीं है तो आप वहाँ जाकर कर ले सकते हैं। अगर आप कहीं ऐसे एरिया में हैं जहाँ गाय बछड़ा मिलना संभव ही नहीं है, तब आप मिट्टी के गाय बछड़े बनाकर उनकी पूजा कर सकते हैं, या फिर ये पूजा आपको हमेशा करनी है, आप चांदी के गाय बछड़े को बनवा सकते हैं।
आप पीतल के गाय बछड़े बनवा सकते हैं या फिर आप मिट्टी के बनाकर ही पूजा कर लीजिए, अगर कुछ भी पॉसिबल नहीं है। तो सूप, जो सूप होता है जिससे गेहूँ चावल पछोरे जाते हैं, गेहूँ चावल साफ़ किए जाते हैं, आप उसमें हल्दी से या फिर ऐपन जानते हो अगर आप तो आप ऐपन से उसमें गाय बछड़े को बनाकर आप उसकी पूजा कर सकते हैं। पूजा कैसे करनी है? आपको उसी सूप में पाँच जगह अनाज का ढेर लगाना है। आटा हो गया, दालें हो गई, चावल हो गया, आप इनका ढेर लगा लीजिए पाँच जगह पे। उसी उसमें सूप में आपको हल्दी, कुमकुम, मिठाई, घी, ये सारी चीज़ें रखनी है और एक दीपक जलाना है। उसको लेकर हाथ में एक लोटा जल लेकर आपको गाय बछड़े के पास जाना है। गाय बछड़े के पास जाकर आप गाय के जो चरणों की मिट्टी है उससे आप तिलक करें। उसके बाद गाय माता को जल अर्पण अर्पण करें। उनको वो जो आपने अनाज का ढेर लिया है उनका तिलक करें, उनको घी गुड़ खिलाएँ। मीठा कुछ अगर आपने मंगाया है तो आप मीठा खिलाएँ उस, उनको। जो आप अनाज लेकर ढेर लेकर आए हैं वो उनके चारे में मिलाकर उनको खाए, खिलाएँ और उनकी पूंछ और बछड़े की पूंछ, दोनों की पूंछ पकड़कर उसको धुलकर उसके जल को आप अर्पण करें। मतलब उसके जल को जीभ में लगाकर थोड़ा सा प्रसाद के रूप में चीखा जाता है। ऐसे की जाती है गाय बछड़े की पूजा। इस दिन सीगुरहा अन्न, मतलब जो जैसे जिस अन्न में सीगुर होता है, जिन लोगों के यहाँ पे पूजा होती है उनको पता होगा और जिन लोगों को नहीं पता तो आप ये मान लीजिए कि आप दालें खा सकते हैं इस दिन। इस दिन आपको गेहूँ, चावल ये सब चीज़ें नहीं खानी होती हैं। सीगुर वाला अन्न खा सकते हैं आप, जैसे दाल के पकौड़े बना सकते हैं आप, दाल बना सकते हैं आप और चिल्ले वगैरह बना सकते हैं, मूंग की, चना की, उड़द की सारी दालें, दालों का सेवन आप कर सकते हैं। नमक वमक खाने पे कोई परहेज नहीं है, नमक वगैरह आप खा सकते हैं, बस जो सीगुर वाला अनाज होता है वो नहीं खाया जाता है। गेहूँ, चावल, आप ये मान लीजिए कि आपको गेहूँ चावल नहीं खाना है। आपको पूजा करने के बाद गौ माता का आशीर्वाद लेना है, अपने बड़ों का आशीर्वाद लेना है और इस दिन मतलब पूरा जो आप सुहाग रंग वगैरह लगाकर ही आपको पूजा करनी है। ये थी पूजा विधि। पूजा विधि आरती वगैरह करने के बाद पूजा विधि जो संपन्न हो जाती है। अब हम आपको सुनाएँगे कथा कि कैसे ये त्यौहार मनाने, मनाया जाने लगा और क्यों मनाया जाता है। किसी नगर में एक राजा रहते थे, उनकी दो रानियां थीं। दोनों रानियों को जानवरों से बड़ा प्यार था। तो राजा एक बार एक गाय और एक भैंस ले आए। बड़ी रानी ने गाय ले ली, छोटी रानी ने भैंस ले ली। बड़ी रानी की गाय को एक बछड़ा हुआ। वो रानी उस गाय को अपनी सहेली की तरह, उस बछड़े को अपने बच्चे की तरह प्यार करने लगी और उसे बड़े प्यार से रखती थी। छोटी रानी के पास भैंस थी। छोटी रानी की भैंस ने छोटी रानी से एक बार कहा कि जितना प्यार वो उससे करती है, उतना प्यार तो मुझसे नहीं करती। छोटी रानी को लगा कि शायद इसको थोड़ी ईर्ष्या हो रही है, इस वजह से छोटी रानी ने बड़ी गाय के बछड़े को मारकर अनाज में छिपा दिया। जो गेहूँ चावल इन सब के ढेर होते हैं, उसमें उसने उसके टुकड़े करके बछड़े को छिपा दिया। जो बड़ी रानी जब राजा को खाना दे रही थी, तब अचानक से खाने में सारा खून खून हो गया। यह देखकर राजा बहुत परेशान हो गए। राजा ने कहा, ऐसा क्यों हो रहा है? राजा बहुत पूजा पाठ करने वाले व्यक्ति थे। उन्होंने भगवान की साधना की, भगवान का ध्यान किया और उनसे पूछा कि हमसे क्या अपराध हुआ है, क्या भूल चूक हुई है। तब आकाशवाणी हुई और आकाशवाणी से ये बताया गया कि तुम्हारी छोटी रानी ने ऐसा ऐसा किया है जिसका दंड तुम लोगों को मिलेगा। तो राजा ने पूछा कि हम इसका प्रायश्चित कैसे कर सकते हैं, हम इसका पश्चाताप कर से, कैसे कर सकते हैं। और बड़ी रानी ने जब यह बात सुनी तो वो विलाप करते हुए बेहोश हो गई। तब राजा ने बताया कि रानी ने बछड़े को अपना पुत्र माना था, अपने पुत्र की तरह वो उनकी सेवा करती थी। कल है द्वादशी, द्वादशी के दिन वो अनाज का त्याग करें जिसमें मुझे छिपाया गया था, उस दिन अनाज का त्याग करें। अनाज का त्याग करने के बाद वो मेरी पूजा करें, गाय की पूजा करें बछड़े के साथ, बछड़े का स्मरण करते हुए, दिमाग में अपने ध्यान रखते हुए, वो ये माने ही नहीं कि उनका बछड़ा मर गया है, उसकी पूजा करें और धूमधाम से व्रत और पूजा करके हमारी आस्था करें, तो इस व्रत से आप मुक्ति पा सकोगे। रानी ने दूसरे दिन वैसे ही किया। जब उन्होंने बछड़े का ध्यान किया तो बछड़ा अनाज के ढेर में से निकलकर उछलता हुआ बाहर आ गया। रानी ने गाय के साथ उसकी पूजा की, उसकी आरती की और उसके चरणों की धूल अपने मस्तक में लगाकर जो भी क्षमा हुई हो वो क्षमा मांगी। छोटी रानी भी ये सब देखकर उसको बड़ा पछतावा हुआ, उसने भी क्षमा मांगी और जो भी अपराध हुआ हो उसके लिए याचना की। तो गौ माता ने उसको क्षमा कर दिया और जो सभी देवती देवी देवताएं, जो चौरासी लाख देवी देवताएं हैं, उन्होंने उनको आशीर्वाद दिया और उस दिन कहा कि जो कोई आज से यह व्रत करेगा उसकी संतान हमेशा सुख समृद्धि से भरी हुई रहेगी और उसको कभी भी संतान का दुख नहीं होगा। जो लोग भी इस व्रत को करेंगे उस व्रत से उनकी संतान की आयु लंबी होगी और उनको कभी अकाल मृत्यु या अकाल कोई समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा।
तो इस वजह से ये त्यौहार मनाया जाता है। जैसे भगवान ने उन गौ माता के बछड़े को जीवित किया, गौ माता के पुत्र को उनसे मिलाया, वैसे सभी पुत्रवती स्त्री, सभी संतानवती स्त्रियों को उनके संतान का सुख प्रदान करें। तो ये थी कथा, आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा और बताइएगा कि कैसा लगा हमारा वीडियो। आपको वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जैसे गौ माता ने उनकी रक्षा की, वैसे भगवान सबकी रक्षा करें, गौ माता सबकी रक्षा करें। अब हम आपसे विदा लेते हैं, अगले वीडियो में फिर हाजिर हो जाएंगे। तब तक के लिए बाय बाय।